एक और राजसे भाजपा ने धोया हाथ कॉंग्रेस ने लहराया जीत का पर्चम मोदी साह के उड़े होस भाजपाईयों में मचा हड़कम्प बतादे नेपन अगर चिनौ में भाजपा को करारी हार का सामना करना पड़ा है और यहां कॉंग्रेस का दबदबा नजर आया यहां कुल 24 वार्डों में चिनौ हुए जिसमें कॉंग्रेस ने 12 वार्डों में जीत दर्ज की है जबकि भाजपा के 10 से जादा परसदों की हार उन्होंने भाजपा से दो बार के पारसद की पतनी को हरा दिया वहीं भाजपा को वार्ड 16 से बड़ा जटका मिला है यहां भाजपा ने दो बार के पारसद प्रदीव दवे की पतनी बैसाली को मैदान में उतारा था जिसे कॉंग्रेस की भारती बिनोध पार्टिल ने 189 वोट के अंतर से हरा दिया कोंग्रेस ने भारती को अपना अध्यच पद के लिए घोसित भी कर दिया है वहीं भाजपा से पूर्व अध्यच मीना राजेस चोहान ने वार्ड आठ से जीत दर्ज की भाजपा से पूर्व नगर पालिका उपाध्यच रहे बिजय यादो की पत प्रत्यासी चाया गोटगे और निर्दली सरला प्रवीड काटकर दोनों को 126-126 मत मिले जहां लखी ड्रा से नाम निकाला गया जिसमें सरला प्रवीड काटकर ने विजय दर्ज की सरला के प्रत्य प्रवीड काटकर पूर्व भाजपा मंदल अध्यच रहे हैं अध्यच पत्की प्रत्यासी भारती बिनोद पाटिल ने भी जीत दर्ज की वहीं नेपन अगर पालिका चुनौ में कॉंग्रेस और भाजपा के बीच काटे की टक कर रही हाला कि इस्टार प्रचारकों के मामले में भाजपा आगे रही लेकिन कॉंग्रेस ने भी जनसंपर्क करने और जीतने के लिए मेहनत करने में कोई कसर नहीं छोड़ी उन्होंने बीते दिन रव्यार को सुबह नो बजे औधोगिक प्रसिचर संसता भावन में मतों की गड़ना की गई एक घंटे में पूरी तस्बीर साफ हो गई बता दे कि इस बार अध्यच का चुनौ प्रत्यच प्र बिनोध बातिल पूर्व से घोसी थे तो वहीं भाजपा से मीना राजेस चौहान भी अध्यच के दावेदार है